Hello friends, welcome back. एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gyan Bhakti में। फ्रेंड्स, क्या आपको पता है कि रक्षाबंधन इस बार 26 अगस्त को क्यों मनाया जा रहा है? साल में एक बार आने वाला ये पावन त्यौहार भाई बहन के लिए बेहद ही मायने रखता है। इस बार रक्षाबंधन 26 अगस्त को मनाया जाएगा, लेकिन क्या आपको पता है कि साल 2018 में रक्षाबंधन 26 अगस्त को क्यों मनाई जा रही है? 26 अगस्त को रक्षाबंधन मनाने की एक वजह है। रक्षाबंधन के त्यौहार को हर वर्ष सावन के महीने की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। साल 2018 में यह तिथि 26 अगस्त की है। यही वजह है कि इस बार भाई बहन के इस स्नेह त्यौहार को 26 अगस्त को मनाया जाएगा। बन रहा है शुभ संयोग। फ्रेंड्स, रक्षाबंधन के दिन एक शुभ संयोग बनने जा रहा है। दरअसल 4 साल में पहली बार राखी के दिन भद्रा का साया नहीं रहेगा। इस बार रक्षाबंधन ग्रहण से भी मुक्त रहेगा। भद्रा दिन की शुरुआत में ही समाप्त होने से राजयोग बना रहेगा। राजयोग में राखी बांधना काफी शुभ माना जाता है। इस समय राखी बांधने से बचें। रक्षाबंधन पर भद्रा काल नहीं होने से दिन भर शुभ रहेगा। हालांकि बहनें राहु काल में अपने भाइयों को राखी बांधने से बचें। 26 अगस्त के दिन शाम 4:30 बजे से 6 बजे तक राहु काल रहेगा। इस समय की अवधि के अलावा किसी भी समय राखी बांधी जा सकेगी। वैसे तो भाई बहनों के त्यौहार के लिए कोई भी अशुभ या अशुभ समय नहीं होता। वे जब राखी बांधें तब ही शुभ समय हो जाता है। आइए जानते हैं इसके पीछे की कुछ अद्भुत कथाएं। दोस्तों, रक्षाबंधन के पीछे की ऐसी कई कथाएं हैं जिनको लेकर रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। भाई बहन के अटूट प्रेम को समर्पित रक्षाबंधन के इस त्यौहार को मनाने के पीछे कई कथाएं प्रचलित हैं। रक्षाबंधन कब शुरू हुआ, इसे लेकर कोई भी तारीख अभी तक स्पष्ट नहीं है। हालांकि माना जाता है कि इस पर्व की शुरुआत करीब 6000 साल पहले हुई थी, जिसे बहन रूपी महिलाओं की सुरक्षा के वचन के साथ शुरू किया गया था। आइए जानते हैं रक्षाबंधन से जुड़ी कई रोचक कहानियां जो इस त्यौहार के इतिहास को प्रदर्शित करती हैं। Yamraj ka Vardan. रक्षाबंधन से एक जुड़ी मान्यता है। माना जाता है कि मृत्यु के देवता यमराज को यमुना ने एक बार राखी भेजी थी। राखी पाने के बाद यमराज ने उन्हें अमरता का वरदान दिया था। तब से ही रक्षाबंधन भाई बहन के त्यौहार को मनाया जाता है। इस दिन जो भाई रक्षाबंधन के दिन अपनी बहन से राखी बंधवाएंगे, यमराज उनके प्राणों की रक्षा करेंगे, ऐसा माना जाता है। Mahabharat में भी राखी का उल्लेख किया गया है। Mahabharat से जुड़ी राखी की डोर श्री कृष्ण ने भी चुकाया था एक एक धागे का कर्ज। रक्षाबंधन का जिक्र Mahabharat में भी मिलता है। जब Sudarshan Chakra से उंगली कट जाने पर भगवान श्री कृष्ण का रक्त बहने लगा, यह देख द्रौपदी ने अपनी साड़ी का पल्ला फाड़ा और उनकी उंगली पर बांध दिया, जिसके बाद श्री कृष्ण ने वचन दिया कि वह एक एक धागे का ऋण चुकाएंगे। माना जाता है कि इस दिन भी Shravan Maas की पूर्णिमा ही थी, ऐसे में इस दिन का महत्व और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर जब Mahabharat के युद्ध के पहले पांडव द्रौपदी को युद्ध में हार गए थे और कौरवों ने भरी सभा में द्रौपदी का चीरहरण करना चाहा, तब श्री कृष्ण ने अपनी लीला से द्रौपदी की साड़ी को इतना लंबा कर दिया कि कौरवों को हार माननी पड़ी। वैसे Mahabharat में ही रक्षाबंधन से जुड़ा एक और उल्लेख मिलता है। कहा जाता है कि Mahabharat का युद्ध जीतने में राखी का बड़ा योगदान था। Mahabharat युद्ध के दौरान युधिष्ठिर ने भगवान कृष्ण से पूछा था कि मैं कैसे सभी संकटों को पार कर सकता हूँ। कृष्ण भगवान ने उन्हें तथा उनकी सेना को रक्षा धागा बांधने को कहा। तब से इस पवित्र रक्षा सूत्र को बांधा जाता है। यह घटना भी सावन के महीने की पूर्णिमा तिथि पर ही घटित हुई थी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लेकर आते रहेंगे। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। फ्रेंड्स, हम आप तक नई नई जानकारियाँ पहुँचाने के लिए प्रयास करते हैं। अगर हमारे वीडियो में कोई भूल चूक है तो प्लीज़ हमें माफ़ करें।